अगर आप भी प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत अपना कनेक्शन लेना चाहते हैं, यानी कि आप प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में अपना गैस सिलेंडर के लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, आवेदन करना चाहते हैं, तो कैसे आप उज्ज्वला योजना के अंतर्गत अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे, साथ में कौन-कौन से दस्तावेज यानी कि डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, किस तरीके से आपको रजिस्ट्रेशन करना है, कहाँ पे क्या डिटेल फिल करनी है, इसकी कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, तो आप इस वीडियो पे बने रहें। उज्जवला योजना में रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर आपको आ जाना है। इस वेबसाइट पे आने के बाद कुछ इस तरह का होम पेज दिखाई देगा। यहाँ पे होम के ऊपर जो होम पेज है इसमें देखने को मिल जाएगा। तीसरे नंबर पे apply for new Ujjwala Yojana 2.0 connection, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको कनेक्शन लेने के लिए यहाँ पे कुछ एलिजिबिलिटी बताई गई है और डॉक्यूमेंट बताया गया है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे लगने वाले हैं। यहाँ पे आपको अप्लाई करने के लिए सबसे लास्ट में ऑप्शन मिल जाता है ऑनलाइन पोर्टल। आपको ऑनलाइन पोर्टल के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको इंडियन का कनेक्शन लेना है, भारत गैस या एचपी का, जो भी आपको कनेक्शन लेना है उसके सामने क्लिक here का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आप देखेंगे कनेक्शन टाइप। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन देखना है रेगुलर कनेक्शन रजिस्ट्रेशन या उज्ज्वला बेनिफिशियरी कनेक्शन, आपको कौन सा कनेक्शन लेना है। हम यहाँ पे उज्ज्वला बेनिफिशियरी कनेक्शन लेना चाहते हैं तो सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है इस पर टिक करना है। जैसे आप इस पर टिक करेंगे फिर आपको नीचे स्क्रॉल करना है और I accept का जो ऑप्शन इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपना डिस्ट्रीब्यूटर सर्च करना है। अब आप डिस्ट्रीब्यूटर को नाम से भी सर्च कर सकते हैं और लोकेशन वाइज भी आप सर्च कर सकते हैं कि यहाँ से आप गैस टंकी लेना चाहेंगे उज्ज्वला योजना में। तो आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को लोकेशन वाइज यहाँ पे आप सर्च कर सकते हैं। हम लोकेशन वाइज यहाँ पे सर्च करेंगे, लोकेशन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना स्टेट चूज़ करना है, डिस्ट्रिक्ट चूज़ करना है और डिस्ट्रीब्यूटर चूज़ करना है कि किसके यहाँ से आप उज्ज्वला योजना की गैस की टंकी सिलेंडर लेंगे। तो सबसे पहले हम स्टेट चूज़ करते हैं, उसके बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेना है, जो भी आपका ज़िला है वो यहाँ पे आप चूज़ कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप डिस्ट्रीब्यूटर चूज़ कर लेंगे। यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर लिस्ट ओपन हो जाएगी, जो भी डिस्ट्रीब्यूटर आप चूज़ करेंगे आपके एरिया का। और उसके बाद नीचे नेक्स्ट का जो ऑप्शन है सिंपली इस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पे हम डिस्ट्रीब्यूटर का जो चूज़ कर लेते हैं। डिस्ट्रीब्यूटर यहाँ पे हम चूज़ करेंगे। डिस्ट्रीब्यूटर चूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे जो नेक्स्ट का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऑप्शन पे जब आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि नेक्स्ट पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा जिसमें आप देखेंगे आपको यहाँ पे आपके डिस्ट्रीब्यूटर का नाम, एड्रेस दिखाई देगा और यहाँ पे आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है उसका वो भी दिखाई देगा। अब नीचे आपको नेक्स्ट का जो ऑप्शन है वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे क्लिक करना है। पूरा वेरीफाई आपको कर लेना है address wise. Address wise verify करने के बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे प्रधानमंत्री Ujjwala Yojana K Y C application. अब आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन फॉर्म आपको सामने दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन को आपको फॉर्म को फिल करना है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप कैसे फिल करेंगे, तो फिल करने के लिए ध्यान से आपको यहाँ पे बारीकी से एक एक चीज़ को आपको फिल करनी होगी। फिल करने के लिए सबसे पहले ऊपर में ही आप ऑप्शन देखेंगे आधार नंबर। अब आप जिस महिला के नाम से कनेक्शन ले रहे हैं उनका यहाँ पे आपको आधार कार्ड नंबर सही तरीके से बारह डिजिट का आधार कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करना है। आप आधार कार्ड नंबर यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद नीचे आप देखेंगे व्यूअर डिटेल फुल नेम, तो आपको अपने आधार कार्ड में जो नेम है सही तरीके से यहाँ पे आपका सही तरीके से वो नेम है वो फिल करना है। पहले यहाँ पे मिस्टर एंड मिसेस जिसके नाम से आप कर रहे हैं वो चूज़ करेंगे। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम फिल करेंगे। फर्स्ट नेम फिल करने के बाद मिडिल नेम है तो मिडिल नेम फिल करेंगे, अन्यथा लास्ट नेम जो है वो यहाँ पे आप फिल कर देंगे। फिल करने के बाद नीचे आप देखेंगे डीओबी यानी कि डेट ऑफ बर्थ, तो आपको यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है यानी कि फिल करनी है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आधार कार्ड के अनुसार यहाँ पे आप सही सही तरीके से फिल कर देंगे। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे फिल करने के बाद आपको यहाँ पे चूज़ करना है सिलेक्ट कास्ट। तो सिंपली आप जनरल से, ओबीसी से, एसटी से, एससी से वो आप अपने हिसाब से यहाँ पे अपनी कास्ट चूज़ करेंगे। उसके बाद राशन कार्ड डिटेल, जिसमें आपको अपना ration card state of issue आपका और किस डेट में यहाँ पे आपका राशन कार्ड इशू हुआ है, यानी कि आप यहाँ पे समग्र आईडी की जो भी डेट है आपकी राशन कार्ड की वो उस हिसाब से आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। यानी कि आपका जो भी राशन कार्ड के ऊपर डेट लिखा हुआ था कब इशू हुआ है वो डेट यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद राशन कार्ड नंबर में आप अपने यहाँ पे फैमिली आईडी भी यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अगर आप एमपी में कर रहे हैं, मध्य प्रदेश में, तो आप अपना फैमिली आईडी, परिवार आईडी फिल कर सकते हैं। अन्यथा आपका अदर स्टेट में राशन कार्ड नंबर रहता है तो वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। राशन कार्ड नंबर यहाँ पे आप फिल कर लेंगे अपने आ, राशन कार्ड में देखने के बाद, और फिर पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको देखेंगे connection address, contact information address यहाँ पे आपको फिल करना है। तो सबसे पहले आप रूरल में कनेक्शन लेना चाहते हैं, अर्बन में लेना चाहते हैं, यानी कि आपका जो भी एड्रेस है वो फिल करेंगे। यानी कि आप गांव से तो रूरल फिल करेंगे और शहर से तो अर्बन फिल करेंगे। तो हम गाँव से हैं तो रूरल सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको हाउस नंबर यानी कि आपका मकान नंबर फिल करना है। आपका जो भी मकान नंबर है आधार कार्ड के अनुसार यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद स्ट्रीट नेम, सिटी टाउन यानी कि आपका जो भी सिटी टाउन है वो फिल करेंगे, डिस्ट्रिक्ट चूज़ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम पहले मकान नंबर फिल कर लेते हैं बारीकी से। एक एक चीज़ यहाँ पे आप ध्यान से सही फिल करेंगे। स्ट्रीट नेम यानी कि आपका स्ट्रीट नेम फिल कर लेंगे। उसके बाद आप अपने सिटी टाउन का नाम यहाँ पे फिल करेंगे। सिटी टाउन का नाम यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है डिस्ट्रिक्ट का, तो आपका जो भी ज़िला है उस ज़िले का यहाँ पे आपको सही तरीके से चयन करना है। ध्यान से आपको यहाँ पे फिल करना है। इस फॉर्म में आपको किसी प्रकार की कोई भी मिस्टेक नहीं करनी है। ज़िला यहाँ पे आप चूज़ करेंगे। ज़िला चूज़ करने के बाद नीचे आपका स्टेट ऑटोमेटिक यहाँ पे फिल रहेगा। स्टेट के सामने पिन कोड का जो ऑप्शन है, तो आपको अपने एरिया का जो पिन कोड है वो आपको यहाँ पे सही तरीके से फिल करना है। पिन कोड आपके आधार कार्ड में भी लिखा होता है, तो वो आप यहाँ पे फिल कर लेंगे। पिन कोड यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। पिन कोड यहाँ पे फिल करने के बाद ईमेल आईडी का जो ऑप्शन है, अगर यहाँ पे आपके पास ईमेल आईडी है तो आप फिल करेंगे, अन्यथा आप छोड़ भी इस ऑप्शन को सकते हैं। फिर आपको मोबाइल नंबर में आपका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आपको सही तरीके से फिल कर देना है। मोबाइल नंबर यहाँ पे आप एंटर करेंगे यानी कि फिल करेंगे। उसके बाद ऑफिस फ़ोन, आपके पास कोई ऑफिस का फ़ोन है तो वो देंगे, अगर नहीं है तो आप उसको छोड़ सकते हैं। और नीचे आप देखेंगे, आप नीचे की तरफ देखेंगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है पार्टिसिपेट ऑफ बैंक अकाउंट, तो पार्टिकुलर आप बैंक अकाउंट, यानी कि आपको अपना आधार कार्ड नंबर दिखाई देगा ऊपर में, और यहाँ पे आपको नीचे आपका बैंक डिटेल देना होता है, यानी कि आपका जो बैंक पासबुक है जो जिसमें आपकी सब्सिडी आपको मिलती है गैस सिलेंडर की, तो उसके लिए आपको अपना बैंक अकाउंट यहाँ पे लगाना होता है। तो आप यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट लगाने के लिए सिंपली सबसे पहले आपको आईएफएससी कोड, यानी कि आपके बैंक खाते का जो भी आईएफएससी कोड होता है वो यहाँ पे आपको फिल करना है, और कंफर्म आईएफएससी कोड में दोबारा से जो आपने आईएफएससी कोड फिल किया है वो कंफर्म आईएफएससी कोड में आप फिल करेंगे। और नीचे आईएफएससी कोड यहाँ पे आप फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऑटोमेटिक आपकी ब्रांच का नाम शो हो जाएगा जैसे आप आईएफएससी कोड फिल कर लेंगे। उसके बाद बैंक अकाउंट नंबर और कंफर्म बैंक अकाउंट नंबर, यानी कि आपको यहाँ पे पूरी तरीके से, और नीचे आप देखेंगे your account has bank, your name as in bank account, यानी कि आपके बैंक अकाउंट में आ, खाते में जो भी नाम है आपका वो नाम यहाँ पे आप फिल करेंगे। तो आप यहाँ पे जो बेसिक जो चीज़ें दी हुई हैं इनको ध्यानपूर्वक से आप यहाँ पे सही सही तरीके से फील कर ले, बारीकी से एक एक चीज़ को यहाँ पे आपको सही तरीके से फील करनी है। बारीकी से आप यहाँ पे सारी चीज़ों को यहाँ पे जब आप फील कर लेंगे, फील करने के बाद यहाँ पे आप ध्यानपूर्वक व्यवस्थित तरीके से हर चीज़ को आपको यहाँ पे बारीकी से फील करना है। यहाँ पे आप बिल्कुल भी किसी प्रकार की अकाउंट नंबर में यानी कि आईएफएससी कोड में या खाते का जो अकाउंट नंबर है या नेम, इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी मिस्टेक आप नहीं करें ताकि आपको सब्सिडी मिलने में कोई भी प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़े। जब आप सही तरीके से फील कर लेंगे, सही तरीके से यहाँ पे आप फील करेंगे तो फील करने के बाद नीचे आप देखेंगे एलपीजी कनेक्शन डिटेल, आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा एलपीजी कनेक्शन डिटेल का, जिसमें यहाँ पे आपको कनेक्शन दिए हुए हैं। टाइप ऑफ कनेक्शन, यहाँ पे आपको तीन टाइप के कनेक्शन दिए हुए हैं, जिसमें आप चौदह के जी, पाँच के जी और एक पाँच के जी देख सकते हैं। यहाँ पे तीन तरह के आपको कनेक्शन, कनेक्शन दिए हुए हैं। तो सिंपली यहाँ पे आप चौदह के जी का जो ऑप्शन है जो कि फर्स्ट वाला, आप इसको सिलेक्ट करें। उज्ज्वला योजना में अगर आप कनेक्शन ले रहे हैं तो आप यहाँ पे चौदह के जी का ऑप्शन ही चूज़ यहाँ पे करें। चूज़ करने के बाद आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे। उसके बाद नीचे आप आएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा प्रूफ ऑफ एड्रेस। नीचे आपको देखने को मिलेगा प्रूफ ऑफ एड्रेस का जो ऑप्शन है, इसमें आप कौन सा एड्रेस के लिए प्रूफ लगाना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे आधार कार्ड चूज़ करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे डॉक्यूमेंट दिए हुए हैं, passport, voter ID, Aadhaar card, driving licence, बहुत सारे यहाँ पे राशन कार्ड कुछ भी दिया हुआ है। आपके पास जो आ, है वो आप आ, कर सकते हैं। हमारे पास आधार कार्ड है तो हम आधार कार्ड चूज़ करेंगे और प्रूफ ऑफ आधार यानी कि एड्रेस आईडी, तो हम यहाँ पे आधार कार्ड नंबर फिल कर देंगे। आधार कार्ड नंबर फिल करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन दिखाई देगा अपलोड से डॉक्यूमेंट। तो यहाँ पे आपको अपलोड डॉक्यूमेंट करना है, जिसमें आपको अपलोड में यानी कि आधार कार्ड देना है, एड्रेस प्रूफ देखना है, अपना पासपोर्ट साइज फ़ोटो देना है, जो कि यहाँ पे कितने के बी के अंदर यहाँ पे बताया हुआ है फिफ्टी के बी, तो इसमें देना है। और आपको अपना यहाँ पे राशन कार्ड अपलोड करना है, यानी कि एम पी से है तो आप समग्र आईडी यानी कि फैमिली आईडी अपलोड कर सकते हैं, परिवार आईडी। तो हम यहाँ पे चलिए यहाँ पे एक एक करके डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करते हैं और एक एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड कर लेते हैं। तो आपको अपना आधार कार्ड अपलोड कर देना है। आपको एड्रेस प्रूफ में भी आप अपना आधार कार्ड दे सकते हैं, पासपोर्ट साइज में फ़ोटो देंगे और अपना राशन कार्ड यानी कि परिवार आईडी आप यहाँ पे एमपी से हैं तो दे सकते हैं अपना, यानी आपका राशन कार्ड बना हुआ तो वो फिर अपलोड कर सकते हैं। अपलोड कर देंगे सारी डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप बारीकी से अपलोड कर देंगे। यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएंगे पूरी तरीके से। आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद पेज को नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे आप देखेंगे डिटेल ऑफ फैमिली मेम्बर्स, तो आपके परिवार में जो मेंबर हैं उनकी डिटेल अब यहाँ पे आपको देनी है। तो आपके फैमिली में कितने मेंबर हैं उसका चयन लास्ट में सबसे पहले कर, करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप अपने मेंबर की पूरी जो जानकारी है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे, यानी कि मेंबर जो है वो आपके आ, क्या आ, लगते हैं रिलेटेड यहाँ पे आप लिखेंगे, यानी कि आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फैमिली मेंबर का आप यहाँ पे नाम लिखेंगे, मेंबर का आप यहाँ पे आधार कार्ड नंबर, मेंबर का आप यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, मेंबर का यहाँ पे जेंडर आप लिखेंगे और क्या रिलेशन लगते हैं वो यहाँ पे जो बेसिक से जानकारी है जो वो यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। जब भी आप यहाँ पे बेसिक से जानकारी जो है वो मेंबर यहाँ पे आप फिल कर लेंगे। फिल करने के बाद नीचे दो ऑप्शन दिखाई देंगे, ऐड मेंबर और डिलीट मेंबर। अगर आप गलती से आपसे कोई जानकारी तो वो डिलीट कर सकते हैं और ऐड अगर और भी मेंबर को अगर आप ऐड करना चाहते हैं, जितने मेंबर हैं सभी को आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो ऐड मेंबर पे ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो और भी मेंबर को यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। जब भी आप मेंबर को सारे यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, चलिए यहाँ पे हमने जो जानकारी फिल नहीं करी उनको पहले फिल कर लेते हैं। फिल करने के बाद यहाँ पे हम ऐड मेंबर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। ऐड मेंबर के ऑप्शन पे जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा मेंबर यहाँ पे ऐड हो जाएगा। और भी बाकी मेंबर को अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो ऐड पे क्लिक करके आ, मेंबर को ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के बाद नीचे आप यहाँ पे नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, डिक्लेरेशन, तो इसमें आप चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे और जो सबमिट का जो ऑप्शन है इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल होने के बाद जो भी आपने डॉक्यूमेंट दस्तावेज लगाए हैं वो दस्तावेज लेकर आपको जो अपनी गैस एजेंसी है उज्ज्वला कनेक्शन की जो भी आपने एजेंसी चूज़ करी है उन पे आपको चले जाना है और वहाँ जाके आपको अपना जो ऑफलाइन जो डॉक्यूमेंट आपको सबमिट करा देना है, जो कि आपने ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किया है उसको मैच करते हुए आपका कनेक्शन हो जाएगा। और फिर आपको यहाँ पे उज्ज्वला योजना के तहत आपका जो कनेक्शन है वो आपको जो भी आपकी एजेंसी है गैस एजेंसी, वहाँ से आपको गैस की टंकी जो सिलेंडर है और जो भी आपका कनेक्शन हुआ है उसके माध्यम से आपको कनेक्शन दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप उज्ज्वला योजना में अपना gas cylinder के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।